नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कॉफी विद करण सीजन 8 के दूसरे एपिसोड का प्रोमो रिलीज हो चुका है। इस एपिसोड में सनी देओल अपने भाई बॉबी देओल के साथ काउच पर नजर आएंगे। करण ने सोमवार को इसका प्रोमो शेयर करते हुए लिखा, देओल ब्रदर्स कुछ मजेदार कन्वर्सेशन के साथ काउच पर वापस आ गए। वीडियो की शुरुआत में जहां करण दोनों भाइयों को स्टैंडिंग ओवेशन देते हैं, तो वहीं सनी देओल को गदर 2 की सफलता पर चिढ़ाते भी हैं। इस दौरान करण ने दोनों भाइयों से फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में उनके पिता धर्मेंद्र के फेमस किसिंग सीन पर भी बात की। जब करण ने सनी से पूछा इस पर उनका रिएक्शन क्या था, तो सनी ने कहा, पापा जो चाहे वो कर सकते हैं और उससे बच भी सकते हैं। अंत में करण ने सनी को लेकर कहा कि कौन जानता था कि एक आदमी जो एक पूरे देश को हैंडपंप से तहस नहस कर सकता है, उसे टेडी बियर पसंद है। इसके पहले करण ने एक लाइव सेशन के दौरान हिंट दी थी कि उनके शो पर अगले गेस्ट सिबलिंग्स होंगे। तभी से ये कयास लगाए जा रहे थे कि शो में सनी और बॉबी फिर से साथ नजर आने वाले हैं। इसके साथ ही देओल ब्रदर्स ने 18 साल बाद करण के शो पर वापसी की है। इससे पहले वो 2005 में कॉफी विद करण के पहले सीजन में नजर आए थे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।